Hello everyone, welcome to my YouTube channel AH Helpline. कैसे हैं आप लोग? सो, इस वीडियो में हम लोग 20 नोटिफिकेशन के बारे में बात करेंगे जो इग्नू के डिफरेंट Regional Centre की तरफ से रिलीज की गई है, जिसके बारे में आप लोग को जानना जरूरी है। लेकिन याद रखिएगा, जो 20 नोटिफिकेशन रिलीज किए गए हैं वो सभी Convocation के रिलेटेड ही हैं। तो जो भी स्टूडेंट Convocation की इंफॉर्मेशन में इंटरेस्टेड नहीं है वो चाहे तो वीडियो को स्किप कर सकते हैं। ना देखो, Convocation के रिलेटेड इतने सारे नोटिफिकेशन क्यों रिलीज किए गए? इग्नू में कोई भी इवेंट होता है ना, तो उसी के रिलेटेड ही सभी Regional Centre की तरफ से नोटिफिकेशन रिलीज की जाती है। जैसे अगर मान लो प्रैक्टिकल होने वाला है तो सभी Regional Centre की तरफ से प्रैक्टिकल की नोटिफिकेशन रिलीज की जाती है। उसी तरीके से बाकी अदर कोई भी इवेंट होते हैं तो सभी Regional Centre की तरफ से उसके रिलेटेड ही नोटिफिकेशन रिलीज किए जाते हैं। अब किसी भी यूनिवर्सिटी के लिए Convocation एक बहुत बड़ा इवेंट होता है, या बोलो तो सबसे बड़ा इवेंट होता है, तो उसके रिलेटेड सभी Regional Centre की तरफ से नोटिफिकेशन रिलीज किए जा रहे हैं कि Convocation कहां पे कंडक्ट करवाए जाएंगे, कौन कौन से स्टूडेंट को आना है और उनके Regional Centre में कौन सा वेन्यू डिसाइड किया गया, उसके रूल्स एंड रेगुलेशन क्या है। ठीक है, तो इसको रिलेटेड मैंने ऑलरेडी आप लोग को वीडियो के माध्यम से बताया हुआ था कि 26 अप्रैल को इग्नू के हेडक्वार्टर में और ऑल ओवर इंडिया में 32 Regional Centre पे Convocation कंडक्ट करवाए जाएंगे। आप लोग चाहे तो ये वीडियो को देख सकते हैं। नाउ मैंने वीडियो में बताया हुआ था कि आ, सभी Regional Centre की तरफ से वेन्यू डिसाइड किए जाएंगे कि कहां पे आप लोग का Convocation होने वाला है। ना जब मैंने ये वीडियो अपलोड किया था उस वक्त सिर्फ हैदराबाद Regional Centre की तरफ से 35th Convocation के रिलेटेड नोटिफिकेशन रिलीज किया गया था, जिसमें rules and regulation, dress code और वेन्यू डिसाइड किया गया था कि कहां पे Convocation कंडक्ट करवाया जाएगा। लेकिन अभी ज़्यादातर Regional Centre की तरफ से ही नोटिफिकेशन रिलीज कर दिया गया। उसमें सबसे पहले है Kolkata Regional Centre. Kolkata, Kolkata Regional Centre ने भी 35th Convocation के लिए वेन्यू डिसाइड कर दिया है। जो Convocation कंडक्ट करवाया जाएगा वो होगा RNC auditorium, Vidyut Bhawan, DJ block, sector 2, Salt Lake, Kolkata. ठीक है, तो 35th Convocation Kolkata Regional Centre के स्टूडेंट के लिए विद्युत भवन में कंडक्ट करवाया जाएगा, आरएनसी ऑडिटोरियम में। ठीक है, कौन कौन से स्टूडेंट अटेंड कर सकते हैं उसके लिए भी लिस्ट जारी कर दिया गया है, जो आप लोग के स्क्रीन के ऊपर नजर आ रहा है। इसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। तो जो भी स्टूडेंट का इस लिस्ट में नाम है सिर्फ वही स्टूडेंट अटेंड कर सकते हैं Kolkata Regional Centre के अंडर में। बहुत कम स्टूडेंट का ही नाम दिया गया है और इसमें बीए बीकॉम बीएससी के स्टूडेंट का तो नाम है ही नहीं। बैचलर डिग्री में सिर्फ बीसीए के स्टूडेंट को ही रखा गया है और बाकी जितने भी अदर स्टूडेंट है वो सभी मास्टर डिग्री के प्रोग्राम से ही बिलोंग करते हैं। सबसे ज्यादा मास्टर ऑफ इंग्लिश के स्टूडेंट हैं इसमें। खैर जो भी हो, कोविड को ध्यान में रखते हुए पहले ही डिसाइड किया गया था कि बहुत लिमिटेड स्टूडेंट को ही Convocation के लिए बुलाया जाएगा, तो जो भी स्टूडेंट का इसमें नाम है वही स्टूडेंट Kolkata Regional Centre में अटेंड कर सकते हैं। ठीक है, रूल्स एंड रेगुलेशन ऑलरेडी बता दिया गया है, मैंने पहले भी इस वीडियो में भी बताया हुआ है, आप लोग चाहे तो ये वीडियो देख सकते हो, उससे आप लोग को समझ में आ जाएगा। सभी जगह का रूल्स एंड रेगुलेशन, सभी का ड्रेस कोड सेम ही रहेगा। आप लोग पहले 9:30 तक ही पहुंच जाना, क्योंकि 10 बजे से रजिस्ट्रेशन होगा। स्कार्फ के लिए जैसा कि आप लोग को पता है कि टू फिफ्टी रुपीज़ पे करना पड़ता है जो Convocation का स्कार्फ होता है, तो आप लोग को पहले ही पहुंचना होगा ताकि 10 बजे से जब रजिस्ट्रेशन हो तो आप लोग आराम से स्मूथली कर पाओ। उसके बाद से फिर गेट नंबर 3 एंड 4 से विद्युत भवन में एंटर होना होगा, उसके बाद से Convocation अटेंड करना होगा। ठीक है, तो जो मेन Convocation होगा वो होगा हेडक्वार्टर में और उसके बाद से at the same time video conferencing के जरिए Regional Centre पे होगा। उसके बाद से फिर Regional Centre के अपने सारे शेड्यूल होते हैं, वो सारा चीज होगा। 2 से 3 बजे तक पूरा Convocation खत्म हो जाएगा मोस्ट प्रोबेबली। और जो भी स्टूडेंट ने रजिस्ट्रेशन कर लिया था और उनका इस लिस्ट में नाम नहीं है, Kolkata Regional Centre के स्टूडेंट का मैं बता रहा हूँ, तो फिर कोई टेंशन की बात नहीं है, आपके घर पे बाई पोस्ट आपका जो ओरिजिनल डिग्री है वो भेज दिया जाएगा, ठीक है। तो आप लोग भी चाहें तो ये सभी रूल्स एंड रेगुलेशन को पढ़ सकते हैं, मैंने ऑलरेडी बता दिया है इसलिए मैं दोबारा इसको रिपीट नहीं कर रहा हूं। और वेन्यू को आप लोग वीडियो को पॉज करके देख सकते हैं, हालांकि आपके पास मैसेज के द्वारा इन्फॉर्मेशन दे दिया जाएगा, ठीक है। हैदराबाद Regional Centre ने ऑलरेडी लिस्ट जारी कर दिया, जिसके बारे में मैंने पहले भी बताया था। उसके अलावा Lucknow Regional Centre ने भी लिस्ट जारी कर दिया कि कौन कौन से स्टूडेंट एलिजिबल है, लेकिन Lucknow Regional Centre ने कौन कौन से स्टूडेंट को अटेंड करना इसका लिस्ट जारी नहीं किया है, लेकिन वो लिस्ट भी मंडे तक रिलीज कर दिया जाएगा। एक्चुअली Lucknow Regional Centre की तरफ से वेन्यू का नाम अभी ऑफिशियल वेबसाइट पे रिलीज नहीं किया गया है, मैसेज के द्वारा अभी तक नहीं बताया गया, लेकिन मंडे तक सुबह सुबह ही सबको, सबके पास मैसेज चला जाएगा मोस्ट प्रोबेबली, और लिस्ट भी वेबसाइट पर रिलीज कर दिया जाएगा। तो मंडे तक वेट कर लेना। अभी के लिए फिलहाल इस लिस्ट में आप अपना नाम चेक कर लो कि आप एलिजिबल हो या नहीं, आपने फी पेमेंट किया है या नहीं किया है। उसके बाद से Panaji Regional Centre ने भी वेन्यू डिसाइड कर दिया है, multipurpose hall central library Panaji वहां पे होगा, और जो चेयरमैन है गोवा पब्लिक सर्विस कमीशन के वो होंगे chief guest Panaji Regional Centre में, ठीक है। तो Panaji Regional Centre के स्टूडेंट ये वेन्यू पे पहुंच जाएंगे। उनके तरफ से भी अभी list of candidate I mean release नहीं किया गया है, जो मंडे तक रिलीज कर दिया जाएगा। Shimla Regional Centre की तरफ से भी 35th Convocation के लिए वेन्यू अनाउंस कर दिया गया है और I mean chief guest का भी अनाउंसमेंट कर दिया गया है, ठीक है। डॉक्टर एन के पांडे जो कि डायरेक्टर हैं आईसीएआर के, वो होंगे चीफ गेस्ट, और जो वेन्यू है वो है auditorium central potato research institute Shimla, ठीक है। तो यहाँ पे होगा 35th Convocation Shimla Regional Centre के स्टूडेंट के लिए, ठीक है। और जो भी स्टूडेंट Convocation अटेंड करने जाएंगे, सबसे पहले तो अपना I card ले जाना बिल्कुल भी मत भूलना, क्योंकि विदाउट I card के आपको इंटर होने का परमिशन नहीं दिया जाएगा, ठीक है। तो Shimla Regional Centre के बारे में बात कर लिया, अब Ranchi Regional Centre के बारे में बात कर लेते हैं। Ranchi Regional Centre ने भी Convocation के लिए नोटिफिकेशन रिलीज कर दिया है, और जो आप लोग का वेन्यू होगा वो है convention centre institute of public health N S thirty three Ranchi Jamshedpur Namkum Ranchi, ठीक है। ये है वेन्यू, आप लोग पॉज करके देख लेना। रूल्स एंड रेगुलेशन में वही है सेम जो मैंने इस वीडियो में बताया हुआ है। सो बस आप लोग ये वीडियो देख लीजिएगा तो आप लोग का सारा डाउट क्लियर हो जाएगा। उसके बाद से Agartala Regional Centre ने Convocation के रिलेटेड कोई नोटिफिकेशन तो रिलीज नहीं किया है, उसके नाम पे बस एक छोटा सा स्टिकर रिलीज कर दिया जिसमें इतना बता दिया गया है कि वेन्यू क्या होगा। तो Agartala Regional Centre के लिए जो 35th Convocation होगा वो होगा रविंद्र भवन हॉल नंबर 2 में, ठीक है। तो अभी फिलहाल से वेन्यू बताया दिया गया है, कौन कौन से स्टूडेंट एलिजिबल हैं उसके बारे में अभी लिस्ट रिलीज नहीं किया गया है। मोस्ट प्रोबेबली मंडे तक रिलीज कर दिया जाएगा। अगर रिलीज नहीं किया जाए तो जो जो स्टूडेंट ने Convocation का जब रजिस्ट्रेशन हो रहा था उस टाइम पे उन्होंने Convocation अटेंड करने के लिए यस सिलेक्ट किया था तो आप लोग जा सकते हो, ठीक है। अगर लिस्ट रिलीज नहीं किया गया तो, अगर लिस्ट रिलीज किया गया तो लिस्ट के हिसाब से ही स्टूडेंट जाएंगे। उसके बाद से Bangalore Regional Centre की तरफ से भी आ, लिस्ट रिलीज कर दिया गया है कौन कौन से स्टूडेंट को Convocation अटेंड करना है और उनको डिग्री कौन से काउंटर से दी जाएगी, ठीक है। तो यहाँ पे उनका प्रोग्राम कोड लिखा हुआ है, एनरोलमेंट नंबर लिखा हुआ है और कौन सा काउंटर से उनको डिग्री मिलेगा वो भी दे दिया गया। और जो भी स्टूडेंट एबसेंट रहेंगे, यानी कि उन्होंने कॉन्वोकेशन का रजिस्ट्रेशन करने के टाइम पे लिखा है कि हाँ वो अटेंड करना चाहते हैं, लेकिन अगर वो अटेंड नहीं कर पाए तो वो नेक्स्ट कोई भी वर्किंग डे में रीजनल सेंटर विजिट करके अपना डिग्री कलेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। और जो भी स्टूडेंट रजिस्ट्रेशन नहीं कर पाए हो ना, वो भी रीजनल सेंटर पे विजिट करके छह सौ रुपये का डिमांड ड्राफ्ट बनाएंगे और उसके बाद से उनको भी ओरिजिनल डिग्री प्रोवाइड कर दिया जाएगा। तो बैंगलोर रीजनल सेंटर के स्टूडेंट इस लिस्ट में अपना नाम चेक कर लेंगे और उसके बाद से कॉन्वोकेशन अटेंड कर लेंगे। हालांकि बैंगलोर रीजनल सेंटर ने वेन्यू का नाम नहीं दिया है ऑफिशियल वेबसाइट पे, मंडे तक मैसेज के द्वारा आपके पास इंफॉर्मेशन पहुंच जाएगा। उसके बाद से भुवनेश्वर रीजनल सेंटर की तरफ से भी 35th Convocation के रिलेटेड नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। प्रोफेसर सविता आचार्य वाइस चांसलर हैं उत्कल यूनिवर्सिटी की, वो होंगी चीफ गेस्ट, लेकिन वेन्यू के बारे में ये नोटिफिकेशन में नहीं बताया गया है। मैसेज के द्वारा स्टूडेंट को बताया जाएगा कौन कौन से स्टूडेंट एलिजिबल हैं, उसका भी लिस्ट जारी कर दिया गया। तो इस लिस्ट में अपना नाम चेक करेंगे जो भी स्टूडेंट भुवनेश्वर रीजनल सेंटर से बिलोंग करते हैं, जिन्होंने दिसंबर 2020 सेशन या जून 2021 में अपना डिग्री डिप्लोमा सर्टिफिकेट कंप्लीट किया है, ठीक है ना। जो जो स्टूडेंट ने फीस पेमेंट किया हुआ है उनके पास में यहाँ पे सिक्स हंड्रेड रुपीज़ पेड लिखा हुआ है और मैक्सिमम स्टूडेंट ने तो फीस पेमेंट नहीं किया। पता नहीं, ये मुझे नहीं समझ में आता है कि ओरिजिनल डिग्री लेने में प्रॉब्लम क्या होता है। आई मीन जब आप डिग्री कंप्लीट किए हो, बैचलर डिग्री मास्टर डिग्री, दो साल में मास्टर डिग्री कंप्लीट करते हो, बैचलर डिग्री कंप्लीट करने में कितने साल लग जाते हैं, इतना मेहनत करके जब कंप्लीट कर लिए तो ओरिजिनल डिग्री लेने में क्या प्रॉब्लम है, ये समझ में नहीं आता मुझे। हर साल यही होता है, हर साल मैं स्टूडेंट को बोलता हूँ कि रजिस्ट्रेशन कर लो, ओरिजिनल डिग्री ले लो, उसके बाद से फिर जहाँ जाना है वहाँ जाओ, लेकिन ओरिजिनल डिग्री लेते ही नहीं है, पता नहीं। लेकिन उनको ये पता होना चाहिए कि आपको जो मार्कशीट मिलता है, प्रोविजनल सर्टिफिकेट मिलता है, तो प्रोविजनल सर्टिफिकेट सिर्फ कॉन्वोकेशन होने तक ही वैलिड रहता है, उसके बाद से इनवैलिड हो जाता है, ठीक है। तो आपको ओरिजिनल डिग्री लेना होगा, कभी ना कभी तो जरूरत पड़ेगी और फिर आपके लिए मुश्किल होगा। इसलिए जो भी स्टूडेंट अभी से भी अगर IGNOU में पढ़ाई कर रहे हैं तो जब भी कॉन्वोकेशन होगा ना तो आप लोग जरूर रजिस्ट्रेशन कर लेना। खैर, जितने भी स्टूडेंट ने फी पेमेंट किया हुआ है वो लोग अटेंड कर सकते हैं, आपके पास मैसेज के द्वारा इन्फॉर्मेशन दे दिया जाएगा। 35th Convocation का जो शेड्यूल होगा भुवनेश्वर रीजनल सेंटर में वो सारा यहाँ पे बता दिया गया है। 9 बजे ही आपको पहुंच जाना है, जहाँ पे स्काफ का रजिस्ट्रेशन करना होगा, आ, उसके बाद से फिर टू फिफ्टी रुपीज़ पेमेंट करना होगा, जैसे कि आप लोग को पता है। उसके बाद से भुवनेश्वर रीजनल सेंटर की तरफ से जो प्रोग्राम डिसाइड किए गए वो सभी प्रोग्राम होंगे, डिग्री दी जाएगी, उसके बाद से 2 बजे तक ये प्रोग्राम खत्म हो जाएगा। बीजापुर रीजनल सेंटर ने भी 35th Convocation के रिलेटेड सभी जो भी स्टूडेंट एलिजिबल हैं कॉन्वोकेशन अटेंड करने के लिए, ओरिजिनल डिग्री लेने के लिए, उनका लिस्ट रिलीज कर दिया है। तो बीजापुर रीजनल सेंटर के स्टूडेंट इस लिस्ट में अपना नाम चेक कर लेंगे। साथ ही साथ कोचिन रीजनल सेंटर में भी बहुत लिमिटेड स्टूडेंट को ही बुलाया गया है कॉन्वोकेशन अटेंड करने के लिए, और जो जो स्टूडेंट अटेंड कर सकते हैं 35th Convocation को उसका नाम यहाँ पे दे दिया गया है। तो सिर्फ यही स्टूडेंट कोचिन रीजनल सेंटर के अंदर में कॉन्वोकेशन अटेंड करेंगे। वेन्यू का एड्रेस और उसका नाम आपके पास मैसेज के द्वारा बता दिया जाएगा। उसके बाद से देहरादून रीजनल सेंटर ने भी 35th Convocation के रिलेटेड नोटिफिकेशन जारी कर दिया है कि कहाँ पे Convocation कंडक्ट करवाया जाएगा। That is MP hall, Rajiv Gandhi Navodaya Raipur, Dehradun. ठीक है, ये है आपका वेन्यू। गेस्ट ऑफ ऑनर होंगे प्रोफेसर हेमचंद्र जो कि वाइस चांसलर हैं H N B U medical education university Dehradun के। ठीक है, तो यहाँ पे Convocation होगा 35th Convocation. और यहाँ से भी अभी लिस्ट ऑफ कैंडिडेट का नाम रिलीज नहीं किया गया है, जो कि मंडे तक रिलीज कर दिया जाएगा और जो जो स्टूडेंट को अटेंड करना है उनके पास मैसेज के द्वारा भी बता दिया जाएगा। उसके बाद से Gangtok Regional Centre की तरफ से भी 35th Convocation के रिलेटेड नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। बता दिया गया है कि 35th Convocation Kaveri hall behind Kaveri girls hostel Sikkim university वहां पे कंडक्ट करवाया जाएगा। जो चीफ गेस्ट होंगे वो होंगे अविनाश करे जो कि वाइस चांसलर हैं सिक्किम यूनिवर्सिटी के। तो जो भी स्टूडेंट Gangtok Regional Centre से बिलोंग करते हैं, जिन्होंने Convocation के लिए रजिस्ट्रेशन किया था और Convocation का रजिस्ट्रेशन के दौरान यस सेलेक्ट किया था कि वो Convocation अटेंड करना चाहते हैं, वो लोग अटेंड कर सकते हैं, क्योंकि Gangtok Regional Centre में बहुत सारे स्टूडेंट हैं नहीं और इन्होंने लिस्ट भी रिलीज नहीं किया है। अगर रिलीज, रिलीज कर देते हैं मंडे तक तो फिर उसी हिसाब से जाना, अगर लिस्ट रिलीज नहीं करते हैं तो फिर अगर आपने यस सेलेक्ट किया होगा तो आप जा सकते हो। उसके बाद से imphal Regional Centre ने भी, अ, 35th Convocation के लिए कौन-कौन से स्टूडेंट अटेंड कर सकते हैं उसका एक लिस्ट जारी कर दिया है, अ, एक्सेल फाइल में। ठीक है, तो जो जो स्टूडेंट ने रजिस्ट्रेशन किया था वो लोग अटेंड कर सकते हैं। जो चीफ गेस्ट होंगे वो होंगे मणिपुर के गवर्नर। उसके बाद से Bhopal Regional Centre ने Convocation के रिलेटेड एक लिस्ट जारी कर दिया है जिसमें बता दिया गया कि कौन-कौन से स्टूडेंट एलिजिबल हैं, किन्होंने फीस पेमेंट किया है, किसने किसने फीस पेमेंट नहीं किया है, उसका पूरा लिस्ट जारी कर दिया है। ज़्यादातर स्टूडेंट ने फीस पेमेंट नहीं किया है, तो जिन्होंने भी फीस पेमेंट नहीं किया है वो लोग रीजनल सेंटर विजिट करके सिक्स हंड्रेड रुपीज़ पे करके उसके बाद से अपना डिग्री कलेक्ट कर सकते हैं। और जो जो स्टूडेंट ने फीस पेमेंट कर दिया है वो, अ, Convocation अटेंड करके अपना डिग्री कलेक्ट कर सकते हैं। अहमदाबाद Regional Centre ने कोई नोटिफिकेशन तो जारी नहीं किया, बस एक छोटा सा स्टिकर अपलोड कर दिया है, पता नहीं कब तक करेंगे। लेकिन, अ, जो भी Regional Centre ने अभी तक नोटिफिकेशन रिलीज नहीं किया है या वेन्यू डिसाइड नहीं किया है और वहां पे Convocation होने वाला है, तो मंडे तक, अ, आपके पास मैसेज के द्वारा इन्फॉर्मेशन दे दिया जाएगा और मंडे सुबह सुबह वेबसाइट पे ही सारा इन्फॉर्मेशन दे दिया जाएगा, क्योंकि ट्यूसडे को ही Convocation होने वाला है। ठीक है, तो जो जो Regional Centre की तरफ से अभी तक, अ, लिस्ट रिलीज कर दिया गया है और Convocation के रिलेटेड नोटिफिकेशन जारी कर दिया है वो मैंने इस वीडियो में डिटेल में बता दिया। अब Convocation के रिलेटेड डायरेक्ट जिस दिन Convocation होगा उसी दिन वीडियो अपलोड करूंगा मैं, अ, Convocation के रिलेटेड। बाकी अदर इन्फॉर्मेशन होगा तो मैं वीडियो अपलोड करूंगा ही। और साथ ही साथ, अ, कौन टॉपर होने वाले हैं, किनको किनको गोल्ड मेडल मिलने वाला है, उन सब के बारे में आप लोग को टाइम टू टाइम इन्फॉर्मेशन मिलता रहेगा। आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा। तो ये सब था इस वीडियो में, अ, IGNOU के तरफ से जो 35th, अ, Convocation कंडक्ट करवाया जा रहा है उसको लेकर जो Different Regional Centre की तरफ से नोटिफिकेशन रिलीज की गई है उसके बारे में मैं आप लोग को डिटेल इन्फॉर्मेशन दे रहा था। मुझे उम्मीद है कि आप लोग को वीडियो पसंद आया होगा। इस वीडियो को लाइक जरूर कर दे, सभी फ्रेंड के साथ शेयर किया ताकि उनको भी सभी इन्फॉर्मेशन मिल पाए। किसी भी तरह के डाउट के लिए आप लोग नीचे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं या मुझे डायरेक्टली कॉल करके भी अपना डाउट क्लियर कर सकते हैं। अगर आप AH Helpline channel पे फर्स्ट टाइम आए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। So thank you so much for watching this video. Have an awesome day. Thank you so much.